हेलो दोस्तों, मैं Satyveer sir आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। मैं न्यू टॉपिक पढ़ाने वाला हूँ, उस टॉपिक का नाम है differential equation, जिसे बोला जाता है अवकल समीकरण। चलते हैं differential equation की तरफ। Differential equation जिसे बोला जाता है अवकल समीकरण। जहाँ पर इस टॉपिक की डिमांड आती है, चाहे तो क्लास ट्वेल्थ में, चाहे किसी भी एग्जाम में, डिफेंस एग्जाम में, इस टॉपिक से कुछ क्वेश्चन जरूर बनते हैं। जैसे अगर ट्वेल्थ की बात करें तो ऑब्जेक्टिव टाइप में ऑर्डर और डिग्री से क्वेश्चन पूछा जाता है। जो चलते हैं उसके बारे में कुछ कॉन्सेप्ट हैं उन्हें बता देते हैं। जैसा कि हमारा पहला क्वेश्चन यही बनता है कि differential equation होता क्या है, इसके बारे में हमें डीपली जानकारी होनी चाहिए। तो differential equation को समझने के लिए हम भली बात ही जानते हैं कि y बराबर टू एक्स, y बराबर टू एक्स, y बराबर टू एक्स, तो x is equal to हम अपनी इच्छा से रखें वन टू, तो हमारा x का वैल्यू रखने पर y का वैल्यू चेंज होता जाता है। अगर हम x इस, इसमें पुट करेंगे तो y का वैल्यू होगा टू, अगर इसमें दो पुट करेंगे तो y का वैल्यू होगा चार, अगर इसमें हम तीन पुट करेंगे तो y का वैल्यू होगा सिक्स। कहने का मतलब ये है हमारा x is x एक ऐसी क्वांटिटी है, यहाँ पे एक ऐसा वेरिएबल है जिसे बोल, बोला जाएगा इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। कैसा वेरिएबल है? इंडिपेंडेंट वेरिएबल, जिसे बोला जाता है परतंत्र, जिसे बोला जाता है स्वतंत्र चर। और एक होता है y, यानी x पे डिपेंड करता है। जैसे जैसे आप x की वैल्यू उसमें रखते जाएँगे वैसे वैसे आप जो है y की वैल्यू है वो चेंज होती जाएगी। जैसे आपने x, x बराबर वन रखा तो उसकी वैल्यू आई दो, आपने x बराबर टू रखा तो उसकी वैल्यू आई फोर, अगर x बराबर थ्री रखा तो उसकी y की वैल्यू आई सिक्स। तो कहने का मतलब ये है जो x की जो वैल्यू है, जो सॉरी ये y की वैल्यू है वो x की वैल्यू के ऊपर डिपेंड होता है, इसलिए x की वैल्यू को बोला जाता है इंडिपेंडेंट वेरिएबल और y की वैल्यू, y को बोला जाता है dependent variable, dependent variable, dependent variable.
वेरिएबल यानी परतंत्र चर, परतंत्र चर। बात यहाँ आती है कि एक ऐसा फंक्शन या कोई भी जो भी अवकल समीकरण, अब जैसा भी कोई भी अगर इक्वेशन होता है इस जिसमें d y over d x यानी डेरिवेटिव और इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल तीनों को मिला करके जो इक्वेशन बनती है उसको कहा जाता है differential equation. आपकी एग्जाम में बात करें क्लास ट्वेल्थ में या कोई भी एयरफोर्स, नेवी, एनडीए, कोई भी एग्जाम की बात करें तो यहाँ से एक या दो क्वेश्चन एयरफोर्स में बनता है, या और तुम्हारा नेवी या उसकी बात करें एनडीए की बात करें तो एनडीए में दो या तीन क्वेश्चन, दो या क्वेश्चन, दो या तीन क्वेश्चन बन जाता है पूरी differential equation से, पूरी ऑल जो differential equation है वहाँ से। और एयरफोर्स में टोटल differential equation से एक या क्वेश्चन, एक या दो क्वेश्चन बनता है। और क्लास ट्वेल्थ में यहाँ से ऑर्डर और डिग्री में क्वेश्चन पूछा जाता है, ऑर्डर और डिग्री में। तो उसकी तरफ चलते हैं, ऑर्डर एंड डिग्री में। तो यहाँ आपकी समझ में आई, जैसे आपने इसके बारे में कुछ बेसिक जानकारी है, चले मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आपने जाना differential equation क्या होता है, इसके बाद आता है जो differential equation है इससे क्वेश्चन बनते हैं ऑर्डर का, और दूसरा क्वेश्चन बनता है डिग्री का। ऑर्डर होता है कोटि और डिग्री होता है घात। तो हम कैसे पता करेंगे किसी भी differential equation की ऑर्डर क्या है और उसकी डिग्री क्या है? तो देखिए, किसी भी डिफरेंशियल यानी आपने किसी भी फंक्शन का डिफरेंशियल किया तो उसका डेरिवेटिव जरूर होना चाहिए, इसमें तो ऐसा होता है। तो आपने जैसे आपने देखा d y over d x, एक बार डेरिवेटिव करने पर वाई डैश लिखा जाता है, इसी को बोला जाता है एफ ऑफ डैश एक्स। अगर आपने दो बार, जैसे कि आपने जितनी बार डिफरेंशियल करते हैं d y over d x, आपने जितनी बार किया यहाँ पर वही चेंज होता जाता है। आपने दो बार किया तो दो यहाँ आएगा, आपने तीन बार किया तो तीन यहाँ आएगा। जैसे आपने पांच बार किया किसी भी डिफरेंशियल को, यानी किसी भी इक्वेशन को पांच बार आपने अवकलन किया तो d five upon d five y upon d x five, इस प्रकार से रिप्रेजेंट करते हैं, इस प्रकार से डिनोट किया जाता है। तो आपने जैसा कि मैंने आपको बताया d two y over d x square, इसको लिखा जाता है वाई डबल डैश, और इसी को लिखा जाता है एफ ऑफ डैश एक्स। अगर, अगर आपने किया इसको d cube y over d x cube, तो इसी को लिखा जाता है वाई थ्री डैश, या इसी को f of triple dash x, इस प्रकार भी लिख सकते हैं। और आपका अवकल समीकरण में ज़्यादातर जो क्वेश्चन बनते हैं वो इस प्रकार से होते हैं बाई वन के द्वारा, इसको लिखा जाता है बाई टू के द्वारा, इसको किया जाता है बाई थ्री के द्वारा, ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है। तो आपको मैंने बताया, देखिए ऑर्डर में जैसे किसी ऑर्डर क्या होता है, व्हाट इज द ऑर्डर, जैसे ऑर्डर क्या है, ऑर्डर किसी भी डिफरेंस डेरिवेटिव की मैक्सिमम पावर को ही कहा जाता है ऑर्डर, यानी घात कहा जाता, सॉरी उसे कहा जाता है कोटि, यानी किसी कोई भी अवकलन कितनी बार वो किया गया उसका अवकलन, जितनी बार मैक्सिमम जो बार किया गया अवकलन को ही कहा जाता है ऑर्डर। और उसकी जो मैक्सिमम पावर जो, जो ऑर्डर जितनी बार ऑर्डर किया वो घात निकाली आपने और उसकी जो पावर आएगी वही उसकी घात कहलाती है। जिस टर्म की आपने कोटि बताया उसी की जो डिग्री होती है, जो घात होती है, वही उसकी घात कहलाती है। चलें इससे आगे और सुनाएं, बेसिक जनरल नॉलेज है, इन्हें समझते जाइए जिससे कि आपका टॉपिक आसानी से सॉल्व हो जाएगा। जैसे मैंने बताया d square x upon d x square plus five x plus six बराबर जीरो, इसमें ऑर्डर क्या है और डिग्री क्या है, तो आप बता देंगे कितनी बार डिफरेंशिएशन किया गया है, इसका दो बार किया गया है तो इसका ऑर्डर होगा टू। और इसकी डिग्री की बात करें, इसी की जो पावर आती है उसी को कहा जाता है डिग्री, तो ऑर्डर टू और डिग्री वन। दूसरा क्वेश्चन फॉर एग्जांपल की बात करें तो d q x upon d, sorry यहाँ आता y, y d x cube plus यहाँ किया मैंने five d y over d x square, square नहीं इसकी पावर हम कर देते हैं six plus five x plus eight y बराबर जीरो। अब इसमें जो ज़्यादातर जनरल जो मिस्टेक होती है, इसकी ऑर्डर की बात करें, ऑर्डर होता है और डिग्री जिसे घात बोला जाता है और ऑर्डर को कोटि बोला जाता है। तो कोटि की बात करें तो इसकी कोटि हुई थ्री यानी तीन, और डिग्री की बात करें जनरल जो स्टूडेंट जो कोई भी जो बंदे हैं वो गलती क्या करते हैं, इसको बोल देते हैं कि इसकी जो घात हुई सिक्स, ऐसा करना गलत है। आपको जो बताना है, और मोस्टली आपको अगर ऑप्शन में दे दिया जाए तो मोस्टली ये जरूर होगा उसमें ऑप्शन में, तो हमारा जो आंसर होगा घात एक। और आगे बात करें तो देखिए कुछ ऐसे हैं जो जिनका डिग्री डिफाइन नहीं किया जा सकता है। डिग्री में लॉजिक आता है, क्वेश्चन ज़्यादातर डिग्री वाला दिया जाता है, क्योंकि कुछ ऐसे some trigonometry function, some trigonometry, trigonometry function, metry, metry function जैसे sine, cos, tan, cos, sec, sec, cosec, जैसे ये सिक्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है, sine, cos, tan, sec, cosec और तुम्हारा ये टोटल सिक्स होते हैं। तो इनमें क्या होता है, अगर आपने ऐसा कर दिया कि d by over d x square plus यहाँ आपने फाइव किया, फाइव कर देते हैं, eight d y over d x plus sine y plus cos x plus six बराबर जीरो। तो इसका तो आप बता देंगे ऑर्डर हुआ आपका, ऑर्डर हुआ O R D E R, order हुआ आपका टू, और घात जो डिग्री हुई इसकी वन। अगर इसमें अगर आपने इसका अवकलन कर दिया यहाँ पे या यहाँ पे, तो वह उसकी हम डिग्री क्या कहेंगे, does not exist, does not exist यानी डिफाइन नहीं कर सकते हैं, सुपरिभाषित, डज not exist या कह सकते हैं सुपरिभाषित, कैन not be defined. तो ऐसे कुछ लॉजिक हैं, तो वो उन लॉजिकों को मैं आपके सामने लिख सक-, लिख देता हूँ। जैसे ट्रिग्नोमेट्री वाले हुए, और दूसरा वो हुआ आपका रैशनल पावर, किसी भी डेरिवेटिव की, किसी भी डेरिवेटिव की, डेरिवेटिव की रैशनल पावर का, रैशनल पावर का डिग्री, या ऐसा कर लेते हैं, रैशनल पावर की जो डिग्री डायरेक्ट नहीं बता सकते, डायरेक्ट नहीं बता सकते। जैसे आपका one by two, root three, ऐसे क्वेश्चनों में हम थोड़ा बहुत उसमें सॉल्व करना होता है तब उसकी डिग्री बता सकते हैं, नहीं ऐसे हम डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं उसके आके आप बता दें कि वन बाई टू हाफ नहीं बता सकते, जैसे रैशनल में आता हाफ आता है। दूसरा क्वेश्चन आता है कि जैसे ई की power d y over d x आया तो उसका जो डिग्री होगी डज not exist. या आपने किया sine d y over d x, या आपने किया cos d y over d x. इस प्रकार की जो डिग्रियाँ आती हैं, इस प्रकार के क्वेश्चनों में जो डिग्रियाँ पूछा जाता है उसमें डज not exist, यानी उसे हम डिफाइन परिभाषित नहीं कर सकते हैं डिग्रियों को। और क्वेश्चन ज़्यादातर डिग्री से ही आता है, यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है। जैसा कि आगे बात करें d y over d x square plus five x plus six e की पावर और d y over d x plus six बराबर जीरो। क्या इसकी डिग्री क्या होगी आपकी? तो आप तो ऑर्डर तो बता देंगे, ऑर्डर होगा टू, और डिग्री क्या करता है बच्चा, डिग्री बता देते हैं एक, इसका ऊपर बता करके एक बता दें, जबकि इसका डिग्री डिफाइन नहीं कर सकती। क्यों? मैंने बताया है ई की power d y over d x, यानी ई की पावर का अवकलन ऊपर नहीं होना चाहिए, तो भी हम उसका डिग्री डज not exist यानी डिफाइन नहीं कर सकते हैं, सो परिभाषित नहीं कर सकते हैं। तो आज का टॉपिक को इतना ही समाप्त करते हैं। ये पहला आपकी जो N C E R T given है, एन सी ई आर टी में जो क्वेश्चन गिवन है उन्हें आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। मेरा मानना यह है कि आप गारंटी से उस एक्सरसाइज को सॉल्व कर सकते हैं जो आपके N C E R T, N C E R T class twelfth में है। और आगे में जो क्वेश्चन है जैसे आगे चल करके उन्हें मैं नेक्स्ट क्लासेज में आपको बताऊंगा। Thank you, all the best.